हेलो दोस्तों, IDFC First Bank के quarter 1 के रिजल्ट्स का डिटेल एनालिसिस इस वीडियो में हम करने वाले हैं दोस्तों। रिजल्ट में बहुत सारी चीजें आई हैं जिनको हम डेटा से समझेंगे। सबसे पहले ये उनका गाइडेंस है 2029 फाइनेंशियल ईयर तक। अब दिसंबर एंड में देखेंगे 897, मतलब लगभग 900 के करीब ब्रांचेस थी, वो टारगेट लगभग डबल करने का उनका प्लान है। डिपॉजिट्स 1.76 लाख करोड़ से 5.85 लाख करोड़ का टारगेट है। कासा और टर्म डिपॉजिट वो भी बढ़ाने का टारगेट है। लोन्स अभी 1.89 लाख करोड़ थी, उसको 5 लाख करोड़ तक ले जाने का प्लान उनका है। एनपीए जितना कम हो सके वो टारगेट है, 0.4 तक नेट एनपीए का टारगेट है, जो कि अभी 0.68% है। प्रॉफिट 12 से 13 हजार करोड़ करने का प्लान उनका है। तो ये सब कुछ लॉन्ग टर्म के गाइडेंस है, बट ये तो लॉन्ग टर्म की बात हुई। अब कैसे रिजल्ट आए हैं Q1 के, उसकी बात करते हैं। सबसे पहले डिपॉजिट का नंबर, यहां पर क्वार्टरली 6% का डिपॉजिट ग्रोथ हुआ है 2.04 लाख करोड़ का। 38% हमको ईयर ऑन ईयर ग्रोथ देखने को मिल रहा है, जो कि एक स्ट्रॉन्ग ग्रोथ देखने को मिल रहा है। कासा रेशियो 46.6%, इंडस्ट्री में one of the best CASA ratio है। अगर बैंक का ही अगर हम देखें तो कासा रेशियो कम हुआ है, लेकिन ये इंडस्ट्री वाइड ट्रेंड है। आप मैक्सिमम बैंक्स में देख सकते हैं कासा रेशियो कम हुए हैं दोस्तों। ये अभी इंडस्ट्री वाइड ही चल रहा है, 48.4 था, अभी 46.6%, फिर भी ये हेल्दी स्ट्रांग मजबूत कहा जाएगा। अब लोन की बात करते हैं। लोन बुक डाइवर्सिफाइड है, 2.09 लाख करोड़ का लोन बुक हमको देखने को मिल रहा है, जहां पर home loan, loan against property, फिर बिजनेस बैंकिंग, ये सब मॉर्गेज बेस्ड, अ, लोन है, ये भी अभी हमको इंक्रीज होती हुई नजर में आ रही है दोस्तों। अब हुआ क्या है, लास्ट 5-6 साल में देखेंगे, खासकर नए मैनेजमेंट के आने के बाद में, नए सीईओ के आने के बाद में, उन्होंने अपना जो इंफ्रास्ट्रक्चर में जो फोकस था, जो कि मार्च 2017 या 18 उस समय में देखिए लगभग 36% से ऊपर इंफ्रास्ट्रक्चर की बुक थी। अभी इंफ्रास्ट्रक्चर इतने सब नाम में कहीं पर बिल्कुल कोने में है, ओनली 1.3%। तो ये एक स्ट्रेटेजी उन्होंने चेंज की है कि जो इंफ्रास्ट्रक्चर या जो बड़ी लोन थी, बड़ा अमाउंट की लोन मैं बता रहा हूं, वो कम किया उन्होंने या बिल्कुल ना कर दिया। और अभी जो रिटेल लोन है, रिटेल में क्या है, आपको हमको क्या लोन चाहिए होती है, चाहे होम लोन हो सकती है या फिर पर्सनल लोन या एजुकेशन लोन या फिर रूरल में जो जेएलजी या फिर जो माइक्रो फाइनेंस लोन, वो सब लोन चाहिए होती है, या टू व्हीलर लोन, तो वहां पर उन्होंने अपना बिजनेस को चेंज किया दोस्तों। अब एनपीए कैसे आए हैं, एनपीए कम हो रहे थे बट Q1 में एनपीए इंक्रीज थोड़ा हुआ है। ग्रॉस एनपीए 1.46% जो कि 1.38% था, और 0.44% नेट एनपीए से 0.46%। तो एनपीए थोड़ा सा इंक्रीज हुए हैं। ये Q1 result में एक बड़ी एक इवेंट है, चीज है, वो हुई है। प्रोविजन कवरेज रेशियो, मतलब बैंक को लग रहा है कि कौन सी लोन खराब हो सकती है तो कितनी प्रोविजन करके रखी है, 87.5% की, जिसको स्ट्रॉन्ग पीसीआर रेशियो कहा जाएगा दोस्तों।
नेक्स्ट नंबर है बैंक की कमाई कैसे हुई है, नेट इंटरेस्ट इनकम, इंटरेस्ट से कितना कमाया है, 4695 करोड़। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट नंबर्स है जो कि बिल्कुल ग्रोथ को दिखा रहे हैं। अब ये देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इनकम स्टेटमेंट है, लेकिन डेटा में बहुत सारी स्टोरी भी छुपी होती है। हमने नेट इंटरेस्ट इनकम तो देखा, मतलब लोन से अच्छा कमा रही है, 25% कमा रही है, लेकिन आप देखेंगे प्रोविजंस, प्रोविजंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है, किसी भी बैंक हो आप जरूर स्टडी करिए। मतलब बैंक को अगर लगता हो कि कौन सी लोन खराब हो सकती है तो बैंक अपने प्रॉफिट में से कुछ पैसा अलग करके रखती है, उसे प्रोविजंस कहा जाता है। ये प्रोविजंस जो हैं वो बढ़े हैं, 994 करोड़ हो गए हैं, जो कि 476 करोड़ थे। और प्रोविजंस चूंकि यहां पर बढ़े हैं तो इंपैक्ट आ गया है यहां पर प्रॉफिट्स में भी। ये 11% हमको प्रॉफिट्स में थोड़ा चैलेंज देखने को मिल रहा है। तो प्रोविजंस बढ़ना आइडियली बहुत ही अच्छी सिचुएशन नहीं होती है, इसीलिए ये देखना होगा कि एनपीए का किस तरीके से मूवमेंट होता है। और किसी भी बैंक को आप देखें तो प्रोविजन जितना कम बढ़े उतना अच्छा होता है दोस्तों। नेक्स्ट है कॉस्ट टू इनकम रेशियो, हल्का सा डिक्रीज हुआ है 70.5%, मतलब बैंक जितना इनकम कर रही है उस पर कॉस्ट कितना आ रहा है, खर्चा कितना आ रहा है, या आइडियली 50 के आसपास हो या उससे भी कम हो तो बहुत अच्छा है। तो ये धीरे धीरे कम होता रहे, ये ज्यादा पॉजिटिव उस समय में हो जाएगा। लास्ट में कुछ इंपॉर्टेंट चीजें, फ्लैट जैसा परफॉर्मेंस है, कुछ चीजों में बहुत अच्छा हुआ है जहां पर डिपॉजिट है या फिर जो लोन्स हैं, या क्योंकि लोन में भी 21% का ग्रोथ हुआ है, तो ये सब कुछ अच्छी चीजें हुई है, लेकिन प्रोविजंस भी बढ़े हैं। रिटर्न ऑन एसेट आने वाले क्वार्टर्स में, साल में देखना एक इंपॉर्टेंट चीज रहेगा। CASA one of the best है इंडस्ट्री में, ये एक पॉजिटिव चीज है। नेट इंटरेस्ट मार्जिन चैलेंज है, वो इंडस्ट्री वाइड हमको देखने को मिल रहा है, बहुत सारी बैंक्स में निम रिड्यूस हो रहा है, ये भी थोड़ा सा रिड्यूस हुआ है, बट स्टिल 6.22% का एनआईएम हमको देखने को मिल रहा है। अब यही देखना है आने वाले टाइम में किस तरीके से जो एसेट क्वालिटी है वो यहाँ पर एक की चीज देखने की रहेगी, क्योंकि प्रोविजंस इंक्रीज हुए हैं। अब Q2 Q3 में क्या होता है वो देखना है, और कुछ यहाँ मेजर शॉक ना आ जाए वो देखना रहेगा दोस्तों। बाकी बैंक से स्ट्रॉन्ग अर्निंग एक्सपेक्टेशन बिल्कुल रहेगी कि बैंक का जो पहला जो टारगेट था वो बहुत सारे पैरामीटर्स में उन्होंने पूरा किया था, तो एक बैंक ने दिखाया भी है कि वो जो गाइडेंस दे रहे हैं 4-5 साल का वो पूरा कर रहे हैं। तो लॉन्ग टर्म मतलब 2029 का भी उन्होंने गाइडेंस दिया है, वही देखना है कि वहां कैसा कर रहे हैं। तो अभी बिजनेस में थोड़ा सा माइनर चैलेंजेस देखने को मिल रहे हैं, बट लॉन्ग टर्म का जो ट्रेजेक्ट्री है वो ठीक देखने को मिल रहा है। बट यस, प्रोविजंस में और बाकी सब नंबर्स में भी देखना रहेगा। मैक्रो लेवल पे थोड़ी सी हेडविंड्स हैं। वैल्यूएशन पर हम बात कर लेते हैं। वैल्यूएशन में दोस्तों हम लोग बुक वैल्यू को देखेंगे और प्राइस टू बुक देखेंगे। तो देखिए अभी 39 का बुक वैल्यू दिखा रहा है, बट एक्चुअली में जो बुक वैल्यू है अराउंड 47 का है। स्क्रीनर में जो डेटा है वो अपडेट हो जाएगा, ये मैं लेटेस्ट जो रिजल्ट आए हैं रिजल्ट में से मैं आपको बता रहा हूँ, तो 47 का है। तो ये 1.9 अभी बुक वैल्यू नहीं रहेगी, ये 1.6 के आसपास बुक वैल्यू रहेगी, ठीक है, ये देखना है।
लास्ट फाइव इयर्स की अगर हम बात करेंगे, री रेटिंग हुई है बिल्कुल प्राइस टू बुक के हिसाब से, तो प्राइस टू बुक में मीडियन 1.5 का उनको मिला है और अभी देखिए 1.6 ही हम अगर कंसीडर करेंगे तो जो वैल्यूएशन है जैसा उनको मिला है वैसा ही है, ऐसा कुछ हाई वैल्यूएशन में नहीं है या फिर बहुत कम वैल्यूएशन में नहीं है। यस, अगर हम लॉन्ग टर्म का डेटा लेते हैं, जैसे ये वाला जो पीरियड था, ये आप देखिए ये वाला पीरियड जो 2017-18 जब थोड़े एनपीए के चैलेंजेस देखने को मिला था, तब बुक वैल्यू वन से भी नीचे हमको देखने को मिली थी। लेकिन अभी हमको बुक वैल्यू को कि एनपीए कम हुए, प्रॉफिट्स बढ़े, थोड़ी और स्टेबिलिटी आई, तो बुक वैल्यू फिर हमने देखा 2022 से थोड़ा बुक वैल्यू इंक्रीज होना शुरू हुआ। अभी 1.5 1.6 के आसपास में बुक वैल्यू है। अब कोई इसमें राइट या रॉन्ग आंसर नहीं है, बट हिस्टोरिकल लेवल से आप देखेंगे तो उसके आसपास ही बुक वैल्यू हमको देखने को मिल रही है। किसी बैंक को वन का भी मिलता है, किसी को थ्री का भी मिलता है। यहाँ IDFC bank को जो बुक वैल्यू मिला है उसने उसके पास ही बुक वैल्यू देखने को मिल रहा है दोस्तों। मुझे उम्मीद है इस बिजनेस एनालिसिस आपको वैल्यू मिली होगी। आपके समय के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you दोस्तों।